हलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल अंबिकार डिजानर साइन ब्यूट्री टिप से आई होप यू आप अच्छे होंगे आज मैं नया वीडियो लेके आई हूँ इस्टेच मार्क के बाद को कैसे रिमू किया जाता है जैसे प्रेगनेंसी के दोरान महिलाओं का के पेट प बच पे हो जाता है सोल्डर पे हो जाता है उसको कैसे हम रिमू करें उस पे मैं वीडियो लेके आई हूँ देखिए जो भी कहता है कि एक दिन में मैं होम रेमीडिय बता रही हूं या टीट्मेंट बता रही हूं एक दिन में आपका इस्टेच रिमू हो जाएगा तो एक कम से कम इस treatment को आप महीना दिन करेंगे तो धीरी धीरी इसका निसान मिटेगा और आई हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं क्या क्या सामगरी लगेगा उसमें क्या क्या फायदे हैं कैसे उसको इस्तिमाल करना है उसका आप कैसे प्रोडेक्ट बनाएंगे चलिए मैं स्टार्ट करती हूं देखिए यह बैसलीन है मैं एक चम्मच दो चम्मच बैसलीन लोंगी दो चम्मच मैं बैसलीन लोंगी बैसलीन मैं ले ली आप इस मात्रा को बढ़ा भी सकते हैं बैसलीन और एलोवेरा जेल है आपके पास एदी पत्ती वाला आपके लॉन में भी मिले तो आप उसको भी डाल सकते हैं जेल को निकाल के इसको भी मैं दो चम्मच लूंगी बैसलीन और एलोवेरा बराबर मात्रा देखिए एक चौथाई भाग में केश्टर आयल ले रही हूं एक चौथाई भाग में ले रही हूं इसके जगह पे आप अदाम का भी तेल ले सकते हैं जो आपके पास उपलब्ध हो इसको मिक्स करेंगे देखिए इतनी आसानी से मिक्स होने माला नहीं है इसको हम गरम पानी में बावल में रखके इसको मिक्स करेंगे देखिए एक गरम पानी में बावल में गरम पानी ली हूं इसके अंदर मैं इसको डालूंगी और धीरे-धीरे इसमें इसके गरम पानी की वज़ा से धीरे-धीरे देखिए गल रहा है जब एक दम मिक्स हो जाए देखिए आप ल इसको रख सकते हैं उस तरह से रखना हो तो कम सकम 15 दिन के लिए श्टोर रख रखे एदि आपको फ्रीज में रखना है तो आप दो महीना भी इसको श्टोर करके आप रख सकती हैं देखिए इदा मिक्स हो गया तेल एलो वेरा और वैसलेन तीनों मिक्स हो गया आपका आपर क्रिम द생 वह गया इसको हं सी से के ज़ार में इसको हम भरके इसको दो महीना इस्टोर कर सकते हैं फ्रीज मे और रखतार डिली लगाना है आप सोने से पहले आप लगा कि ओब नाइट के लिए ऐख धिए और एजिए-एज-ए-ढ आपका महीना दिन लगाएंगे आप सब्ताह में तो कभी नहीं होगा इंपॉसिबल है ओचीज आपको धीरे धीरे एक महीना से देड़ महीना दो महीना चार महीना भी लग सकता है इसको लगा के आप देखिए यदि आपके पास अलोवेरा उकलव दो पत्ती वाला अलोवेरा तोड़के उसका जेल निकालके आप जील को भी आप पेट पया जहां भी इसको लगा के ओवरनाइट के छोड़ सकती एक छोड़के आप सुभा नहा लिजिये आदा गंटा लगा नहां पहले लगा लिजिये और सेट उपाय सही है लेकिन ज्यादा बईश्ध ए हैं आप इसको करके देखिए दिखिए तो आप उसको डबल करके बना सकते हैं क्योंकि इसको दू महीने तक फ्रीज में श्टूर कर सकते हैं इसलिए रखने के लिए मैं कह रही हूं कि अलो वेरा के वजह से क्रीम खराब हो सकता है तो आप फ्रीज में श्टूर करेंगी तो दू महीना आप कर सकती हैं और इसको आप इस्किमाल करके लगाईएगा यदि आपको रिस्पॉंस अच्छा मिलेगा तो कमेंट बाक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा यदि मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप सेर, लाइक, कमेंट जरूर करिएगा और हाँ यदि आप मेरे चैनल पर पहली की वारा हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा बाई बाई थैंक यू